नमस्कार आप देख रहे हैं ड्यूस्पेस 21 मैं हूँ आपके साथ ललेता चक्रधारी रोट किनारे ओवन में स्टीम हो रहे हैं नरम नरम मोमोज हर किसी ने खाये ही होंगे इन्हें जब मसालेदार चेखनियों के साथ परोसा जाता है तो उनका स्वाद काफे बढ़ जाता है आलाकि मोमोज के शौकिन लोगों के लिए एक बुरी खबर है कुछ दिन पहले दिल्ली के एक व्यक्ति की मोमोज खाने से मौत हो गई थी जिसके बाद अखिल भारती आयुर्विज्यान संस्थान यानि की एम्स ने एक एडवाईजरी जारी की है अगर आप भी मोमोज खा गुए क्ारन दिल्ली के एक 50 साल के व्यक्ति की मौत हो गयी के मताबिक ने मोमो स को बिना चबाए निगल लिया था जिससे उसका घुड गया बंभाईजरी जारी की है मोमोस खाने का सही तरीका बताया है एंस ने बताया कि दिल्दी के जिस 50 वर्षी व्यक्तिकी की मोमोस खाने से मौत होई थी उसकी असी सास की नली में एक मोमो फस गया था जिससे उसकी मौत हो गई थी मोमोस के कारण दम घुठने और उससे नियोरजेनी कार्डियक अरेस्ट आने की वज़े से सक्ष की मौत हो गई एम्स के विशेसग्यों ने मोमोज खाने वालों को चेतावनी जारी करते हुए एडवाईजरी जारी की है इस एडवाईजरी में कहा गया है कि मोमोज चिकना और फिसलने वाला होता है यदि कोई मोमोज को ठीक से नहीं चबाएगर उसे निगल लेगा तो उसका दमगूट सकता है इसलिए हमेशा इस बात का खास खयार रखें बता दे आपको मोमोज एशिया की सबसी प्रशिद्धी स्ट्रीट फूट्स में से एक है मोमोज पकोडी जैसा दिखता है जिसके अंदर अलग-अलग तरीके की स्टफिंग होती है यह मोख्य रूप से नेपाल तिबबत और भारत में काफी फेमस है इन्हें मैदा या आटे में लपेट कर उसमें स्टफिंग करके बनाया जाता है आपको बता दे मोमोज आपको कई तरह से नुकसान भी पहुँचा सकते हैं इसलिए इसके सेवन करते टाइम इस बात का जरूर ध्यान रखें कि मोमोज के उपर की लेयर मैदा से बनाए जाती है मैदे में मिलाए जाने वाले ब्लीच केमिकल अगनाशय को बहुत नुकसान पहुँचाते हैं जिससे इंसूलिन उत्पाद अंचमता प्रभावित होती है मोमोज के अंदर इस्तमाल होने वाली सबजिया और चिकन लंबे समय तक रखे रहने से खराब हो जाती है ऐसे इंग्रेडियन्ट से बने मोमोज का सेवन करेंगे तो जाहिर से बात है आप बिमार हो जाएंगे वहीं मोमोज के साथ लाल मिर्च भी दिया जाता है लेकिन इस लाल मिर्च का ज्यादा सेवन करने से आपको कई तरह की बिमारिया हो सकती है वहीं मोमोज का सुवात बढ़ाने के लिए मोमो सोदियम ग्लूटामेट मिला जाता है सोदियम ग्लूटामेट सफेद क्रिक्रिश्टल पौदर की तरह होता है जो नाकेवल मोटापे का खत्रा बढ़ाता है बलकि नर्व डिसॉर्डर, पसीना आना सीने में दर्द, मतली आना और हार्ट रेट बढ़ाने जैसे स्वास्त जोखिम का कारण बन सकता है वही मोमोज में पत्तागोबी की स्टफिंग होती है जिसे अगर ठीक से नहीं पकाया गया तो इसमें टैप फॉर्म के बिजारू हो सकते हैं जो मस्तिस्क तक पहुंच सकते हैं और आपको काफे लुकसान पहुंचा सकते हैं तो आप भी मोमोज खाते वक्त इंसाली बातों का ध्यान रखे और खुद का खयार रखे ऐसे ही जानकारे से लगातार अबडेट रहने के लिए देखते रहें निउस्पस 21 आपके हक की बात